हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग SSC CHSL के 2021 के idioms and phrases देखने वाले हैं। टोटल 2021 में 36 शिफ्ट हुआ था, तो 36 शिफ्ट के idioms and phrases देखने वाले हैं। 36 शिफ्ट में टोटल 72 इडियम्स पूछा, पूछा गया था, यानी कि हर शिफ्ट में दो दो इडियम्स पूछे जाते हैं सीएचएसएल के एग्जाम में। तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। सबसे पहला क्वेश्चन है living in a fool's paradise का मतलब क्या होता है, इस इडियम का मतलब क्या है, ठीक है। तो आप पहले खुद से ट्राई कीजिएगा, उसके बाद आंसर देखिएगा। तो इसका मतलब क्या होता है living in a fool's paradise? इसका मतलब होता है कि to believe wrongly that your situation is good, यानी कि ऐस, कुछ कोई ऐसा सिचुएशन है जिसमें आप सिचुएशन ख़राब है लेकिन आपको लग रहा है कि वो सिचुएशन अच्छा है, ठीक है। यानी कि ऐसा समझना कि सिचुएशन वैसे तो ख़राब हो गया है सिचुएशन, लेकिन आपको लग रहा है कि नहीं भाई सब सही है, सब कुछ सही है, लेकिन सिचुएशन ख़राब है, उसके लिए यूज़ करते हैं living in a fool's paradise. Next है हमारा, नेक्स्ट पूछा गया है, अंडरलाइन दे दिया गया है उस इडियम का मतलब, ठीक है। पूरा एक सेंटेंस दिया है और जो अंडरलाइन किया हुआ है उस इडियम का मतलब क्या है। To eradication of corona virus is still a far cry. तो फार क्राई का मतलब क्या है? इरेडिक्शन का मतलब ख़त्म करना होता है, कोरोना वायरस के बारे में बात कर रहा है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? फार क्राई का मतलब होता है वेरी डिस्टेंस, यानी कि बहुत ज़्यादा अभी टाइम है उसमें, long distance away from something, ठीक है। तो कोरोना वायरस का जो खात्मा है अभी वो बहुत दूर है, ठीक है। कब की बात हो रही है ये? ट्वेल्व अप्रैल 2021 का फर्स्ट शिफ्ट में ये दोनों क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अब सेकंड शिफ्ट की बात करते हैं। She may be the principal but it is the school administrator who rules the roost. तो बोला गया है कि वो भले ही प्रिंसिपल हो लेकिन रूल कौन कर रहा है, रूल द रूस्ट कौन कर रहा है, एडमिनिस्ट्रेटर, ठीक है। तो इस रूल द रूस्ट का मतलब क्या है? तो इसका मतलब होता है is in complete control. Roost का मतलब होता है बसेरा, जैसे, अ, अ, क्या बोलते हैं, बर्ड्स वगैरह जहाँ पे रहता है, रात वगैरह में स्टे करता है, उसके लिए यूज़ करते हैं रूस्ट। तो बर्ड्स का बसेरा पे रूल करना, ठीक है, इसका मतलब क्या हो रहा है, आप उसको अपने कब्जे में ले रहे हैं, उसके बसेरे में अपना कब्जा, कब्जा जमा रहे हैं, तो इसका मतलब क्या होता है, इज इन कंप्लीट कंट्रोल। तो रूस्ट का मतलब समझना है कि बसेरा होता है किस चीज़ का, बर्ड्स वगैरह का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। To put one's foot in one's mouth, इसका मतलब क्या होता है, इस इडियम का मतलब? तो इसका मतलब होता है टू एक्सीडेंटली एम्ब्रेस, एम्ब्रेस और अपसेट समवन, यानी कि किसी को, अ, शर्मिंदा कर देना, ठीक है, उसके लिए यूज करते हैं to, to put one's foot in one's mouth. Next जो पूछा गया है वो हो कॉट रेड हैंडेड। तो ये सबको, अ, पता है, हिंदी में भी हम लोग बात करते हैं कि पहले इसका आंसर देने की कोशिश कीजिए आप खुद, क्या होगा।
ठीक है, तो इसका मतलब क्या होता है? रंगे हाथ पकड़ लेना। तो आंसर क्या होगा? Caught in a act of doing something illegal, यानी कि कोई इलीगल काम करने में आप उसको पकड़ ले रहे हैं उसी टाइम, उसको क्या बोलते हैं? कॉट रेड हैंडेड। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। टू बी ऑल ईयर्स, इस इडियम का मतलब क्या है? ठीक है, ऑप्शंस देख लिए होंगे आप। तो इसका मतलब क्या होता है? To be ready and eager to listen, यानी कि कान खोल कर सुनना या कान लगा करके पूरा ध्यान से सुनना, उसके लिए यूज़ करते हैं टू बी ऑल ईयर्स। तो याद रखने का तरीका क्या होगा कि आपके पास दो ही कान है तो दोनों कान आप किसी चीज़ में पूरा ध्यान दे रहे हैं, दोनों कान ऑल ईयर्स। ठीक है, तो इसका मतलब क्या होगा कि आप कोई चीज़ को ध्यान से सुन रहे हैं, इसलिए बोलते हैं कि to be ready and eager to listen. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है wash your dirty linen in public. इसका मतलब क्या होता है? Wash your dirty linen in public, तो इसका आंसर हो जाएगा क्या? Discuss private matter in front of others. तो लिनन का मतलब होता है जो अंदरूनी, अंदर में जो पहनने वाले कपड़े होते हैं उसके लिए यूज़ किया गया है। तो अगर वो सबके सामने देखा करके उसको साफ करेंगे, वॉश करेंगे, तो ये क्या हो जाएगा, एक कुछ अजीब टाइप का हो जाएगा जो कि नहीं होना चाहिए। तो इसके, इसके लिए यूज़ करते हैं कि जो चीज़ प्राइवेट रहना चाहिए था वो प्राइवेट नहीं है, आप सबके सामने डिस्कस कर ले रहे हैं। तो discuss private matters in front of others, उसके लिए बोलते हैं wash your dirty linen in public. ठीक है, ये इनर क्लोथ्स जो है, इनर क्लोथ को क्या कर रहे हैं आप, पब्लिकली सुखा, सुखा रहे हैं, ठीक है, या पब्लिकली वॉश कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये होता है कि इनर क्लोथ तो अंदर में रखने वाली बात होती है, लेकिन आप क्या कर रहे हैं, सबके साथ डिस्कस कर रहे हैं, discuss private matter in front of others. Next है हमारा Newton's work in the field of physics speak volumes about his genius. तो स्पीक वॉल्यूम, ये जो अंडरलाइन किया हुआ है, स्पीक वॉल्यूम का मतलब क्या है? तो स्पीक वॉल्यूम का मतलब होता है कन्वे ए ग्रेट डील। ठीक है, next, to run around like a headless chicken. Headless chicken, इस इडियम का मतलब क्या होगा? ठीक है, तो आप तोड़ तोड़ के पढ़ने की कोशिश कीजिए कि to run around like a headless chicken. Headless का मतलब होता है जिसका माथा ही नहीं है, ऐसा चिकन जिसका माथा ही नहीं है। ठीक है, तो इसका अब ऑप्शंस की ओर देखिए, ऑप्शंस क्या हो सकता है। तो इसका आंसर हो जाएगा क्या, to do many things in a disorganise matter, मतलब बहुत सारा चीज़ करना लेकिन कोई प्रॉपर वे में नहीं करना। ठीक है, उसके लिए यूज़ करते हैं। जैसे ये हेडलेस चिकन है तो इसका जब हेड ही नहीं है तो ये क्या करेगा, गोल गोल घूमते रहेगा, इधर उधर करते रहेगा। तो ये क्या हो जाएगा कि बहुत सारी चीज़ों करना, चीज़ करना लेकिन अनऑर्गेनाइज्ड वे में। ठीक है, उसके लिए यूज़ करते हैं to round, to run around like a headless chicken. ठीक है, next, to leave no no stone turn.
इसका आंसर क्या होगा? ठीक है, इसका मतलब ये होता है कि आपके आजू बाजू में जितना पत्थर था आपने सबको उठा उठा के देखा है, ठीक है, यानी कि इसका मतलब ये होता है कि try everything possible to solve a problem. कोई आपका प्रॉब्लम है उसके, उसको सॉल्व करने की हर मुमकिन कोशिश करने को बोलते हैं to leave no stone unturned. यानी कि यहाँ पे जितना सारा पत्थर था आपने सबको पलट पलट के देखा है कि हो सकता है कि इसके अंदर पैसा हो या कुछ भी एनीथिंग। आप एग्जाम्पल के तौर पे ले सक, ले सकते हैं कि इसके अंदर पैसा वैसा हो तो आप हर एक पत्थर को उठा उठा के देखते हैं, या इस, इस पत्थर के अंदर मेरे प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो, ठीक है, उसके लिए यूज़ करते हैं to leave no stone unturned, ठीक है, यानी कि try everything possible to solve a problem. Next है हमारा मेक बिग टाइम। इसका मतलब क्या होगा? मेक बिग टाइम का मतलब क्या होगा? अटेन फेम एंड सक्सेस, यानी कि बड़ा समय, जैसे बोलते हैं कि उस आदमी का भी बहुत अच्छा समय चल रहा है, अच्छा समय मतलब तो मेक बिग टाइम, बड़ा समय चल रहा है, ठीक है, तो अटेन फेम एंड सक्सेस के लिए यूज़ करते हैं make big time. Next, in hot water. In hot water का मतलब क्या होगा? तो इसका मतलब हो जाएगा इन ट्रबल। देखिए आप अगर किसी को अगर हॉट वाटर में डाल देते हैं, ठीक है, हॉट वाटर में कोई आदमी को हॉट वाटर में डाल देते हैं तो उसके लिए क्या हो जाएगा, प्रॉब्लम बन जाएगा, ठीक है, वो क्या कर <clears throat> उसके लिए वो बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन जाएगी, इसलिए क्या बोलते हैं हॉट वाटर का मतलब क्या होता है, इन ट्रबल, ठीक है, माने मुसीबत में होने को क्या बोलते हैं, in hot water. Read between the lines, इसका मतलब क्या होता है, ठीक है, तो इसका मतलब होता है रीड बिटवीन द लाइंस का मतलब दो लाइन है, माने दो कुछ लिखा हुआ है दो लाइन में, ठीक है, दो जो भी है जितना भी लाइन है, तो आप उसके सिर्फ डायरेक्टली नहीं पढ़ रहे, उसके अंदर घुसने की कोशिश कर रहे हैं कि कहना क्या चाह रहा है। तो इसका मतलब ये होता है understand what is implied but not stated directly, यानी कि आपको डायरेक्टली नहीं बताया जा रहा कोई चीज़, उसके अंदर आपको घुस के देखना होगा, समझना होगा, उसके लिए बोलते हैं रीड बिटवीन द लाइन्स, यानी कि बहुत अंदर अंदर तक किसी चीज़ को समझना के लिए यूज़ करते हैं रीड बिटवीन द लाइंस, ठीक है, वो डायरेक्टली नहीं कहा जा रहा है लेकिन आपको समझना पड़ेगा उसको, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा <clears throat> एक गुड टर्न। गुड का गुड टर्न का मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है हेल्पफुल एक्ट, ठीक है, जैसे आ, आ, हम लोग आम भाषा में क्या बोलते हैं, अब अब आपकी बारी, ठीक है, तो योर टर्न बोलते हैं ना, तो गुड टर्न का मतलब क्या हो जाएगा, ए हेल्पफुल एक्ट, आपका अब आपका टर्न है कि आप कुछ हेल्पफुल करें, ठीक है, इस तरह से याद रखेंगे कि योर टर्न से आया गुड टर्न, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, कुछ अच्छा करेंगे, तो हेल्पफुल एक्ट।
Next, be glad to see the back of, इसका मतलब, इस इडियम का मतलब क्या है, be glad to see the back of, ठीक है। सोचिए, be glad to see the back of, ठीक है, किसी का बैग देखना, देख के आपके क्या हो रहा है, खुशी हो रहा है, तो इसका मतलब क्या होता है, be happy when person leave. बहुत सारे लोग ऐसे रिश्तेदार होते हैं या कोई भी होते हैं, वो क्या होता है, आप, आ, या पढ़ते टाइम कोई ऐसा बंदा आ जाता है जो डिस्टर्ब मार रहा होता है, ठीक है, तो आप क्या करते हैं, उसके जाने का इंतज़ार करते हैं, और जैसे ही उसका पीठ दिखता है, यानी कि जाने, जाते टाइम तो पीठ दिखेगा, तो जाते टाइम जैसे ही पीठ दिखता है आप खुश हो जाते हैं। तो be glad to see the back of, ठीक है, बैग दिख रहा है आपका इसका, ठीक है, तो जिसकी वजह से आप खुश हो जाते हैं। तो be happy when a person leave, कोई कोई आदमी जब चले जाता है तो बहुत ज़्यादा खुशी होती है, कम से कम चले तो गया, अब, अब पढ़ाई कर सकता हूँ मैं, ठीक है, उसके लिए यूज़ करते हैं be glad to see the back of. By the skin of one's teeth, इसका मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है क्या कि इस, ये सोचिए, इस हमारे जो टीथ का स्किन है वो तो बहुत ज़्यादा पतला है, ठीक है, तो टी-, इस टीथ का जो स्किन है वो बहुत ज़्यादा पतला है, इसका मतलब होता है बहुत ज़्यादा नेरो मार्जिन से कोई चीज़ हो जाना, ठीक है, बहुत नेरो मार्जिन, ठीक है, उसके लिए यूज़ करते हैं, बहुत ज़-, अ, बहुत पतली, अ, या किसी इंसिडेंट एक्सीडेंट होने से बच जाना, तो उसके लिए यूज़ करते हैं by the by the skin of one's teeth, ठीक है, वेरी नेरो मार्जिन अगर हो तो वहाँ पे यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है हमारा प्रोवाइड ए ब्लू प्रिंट, तो इसका मतलब क्या होगा प्रोवाइड ए ब्लू प्रिंट का, ऑप्शंस को देखिए एक बार, ठीक है, तो इसका मतलब ये हो जाता है give a detail plan of scheme. तो घर वर बनाने से पहले या कोई भी, आ, कोई भी, आ, कोई भी प्रोग्राम होने से पहले या उसको पहले ब्लू प्रिंट में किया जाता है, ठीक है। तो ब्लू प्रिंट का मतलब ये होता है डिटेल प्लान और स्कीम, माने क्या क्या करने वाले हैं नहीं करने वाले हैं, तो उसको लिए यूज़ करते हैं ब्लू प्रिंट, ठीक है। तो किसी भी प्रोग्राम, किसी भी, अ, किसी भी स्ट्रक्चर का जो ब्लू प्रिंट होता है वो होता है डिटेल प्लान और स्कीम, ठीक है। Next, go back to the drawing board, इसका मतलब क्या होता है go back to the drawing board. देखिए इसको खुद से ट्राई कीजिए पहले। तो इसको याद रखने का तरीका क्या होगा कि आप माने go back to the drawing board का मतलब आप कुछ बना, आपने कुछ पहले बनाया, उसके बाद फिर क्या किए, फिर उसको इम्प्लीमेंट किए, ठीक है। उसके बाद जब उसमें कुछ फॉल्ट आने लगा, जब उसमें आप फेल हो जाते हैं, तो फिर से आप क्या करते हैं, ड्राइंग बोर्ड में जाते हैं और देखते हैं कहाँ कहाँ गलती हुआ था जिसकी वजह से मैं फेल हो गया। तो इसके लिए यूज़ करते हैं go back to the drawing board, ठीक है। ये देख सकते हैं, ठीक है, आपने पहले कुछ, आ, कोई ब्रिज वगैरह बनाया था और वो क्या होगा, ब्रिज फेल हो गया, ठीक है, ब्रिज टूट गया, तो आप फिर से ड्राइंग बोर्ड में जा कर के देखेंगे कि कहाँ कहाँ क्या क्या गलती हुआ था। इसके लिए यूज़ करते हैं go back to the drawing board, यानी कि start planning again because earlier plan failed, ठीक है। नेक्स्ट हमारा a bolt from the blue, इसका मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है कि समथिंग दैट हैपेंस सडनली, कोई चीज़ का अचानक हो जाने को क्या बोलते हैं, a bolt from the blue. जैसे आसमान यूज़ करते हैं कि आसमान से क्या होगा, आसमान से अगर बोल्ट आ रहा है, यानी कि नट बोल्ट वाला बोल्ट, ठीक है, वो अगर आ रहा है, इसका मतलब क्या होगा, आसमान से तो आसमान से तो वो चीज़ नहीं गिरना चाहिए था, लेकिन अनएक्सपेक्टेड चीज़ हो रहा है, ठीक है, इसके लिए यूज़ करते हैं something that is happen suddenly, अचानक से कोई चीज़ का हो जाना या अनएक्सपेक्टेड थिंग्स हो जाना, उसके लिए यूज़ करते हैं a bolt from the blue. Next है हमारा cost and arms, arm and leg, इसका मतलब क्या होगा, ठीक है, आंसर कर लिया होगा आपने। Cost and arm and leg का मतलब होता है कि बहुत ज़्यादा जो एक्सपेंसिव हो उसके लिए यूज़ करते हैं। जैसे हम लोग बात करते हैं, अभी किसी से पूछो, मैंने स्टूडेंट से ही किसी से पूछो कि आईफोन लोगे क्या, तो वो बस बोलने लगेगा कि किडनी बेच करके ले सकते हैं, ठीक है, इतना कॉस्टली है। तो अब किडनी की जगह हम लोग क्या बेचेंगे, हाथ और पैर बेचेंगे तभी आईफोन ले सकते हैं। तो इस तरह से कि तो आईफोन लेने के लिए हम लोग को हाथ और पैर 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 जो है वो बेचना पड़ेगा। Cost and arm and leg का मतलब बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमली एक्सपेंसिव होता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा चाइल्ड्स प्ले का मतलब क्या होता है, ठीक है, चाइल्ड्स प्ले का मतलब होता है बहुत ज़्यादा ईजी होना, कोई टास्क है जो बहुत ज़्यादा ईजी है उसके लिए यूज़ करते हैं। ये तो जैसे बात करते हैं हम लोग लोकल लैंग्वेज में कि ये तो बच्चों का खेल है, ये काम तो बच्चों का खेल है, ठीक है, तो इसके लिए क्या बोलते हैं, something that is very easy to do, इसके लिए यूज़ करते हैं चाइल्ड्स प्ले। तो हम लोग आप, अपने भाषा में जो यूज़ करते हैं ये तो बच्चों का खेल है, आराम से कर लेंगे, है ना, उस तरह का child's play. To get sorry get one's duck in a row, इसका मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है कि हैव एवरीथिंग प्रॉपरली ऑर्गेनाइज्ड, अगर सब कुछ प्रॉपरली ऑर्गेनाइज्ड है तो उसके लिए यूज़ करते हैं one's duck in a row. A sea change, अब इस इस इडम को पढ़िए और सोचिए क्या हो सकता है। इस सी चेंज, सी चेंज का मतलब, सी का मतलब समुंदर का, समुंदर में अगर चेंज आ जाए तो मतलब, ठीक है, समुंदर जैसा चेंज आ जाए, इसका मतलब समझ रहे हैं कि बहुत ज़्यादा चेंज होना, ठीक है, तो क्या बोलेंगे, कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन। जैसे <clears throat> सी चेंज का मतलब क्या होता है, बहुत बड़ा चेंज, ठीक है, तो उसको लिए उसके उसके लिए यूज़ करते हैं कंप्लीट ट्रांसफॉर्म ट्रांसफॉर्मेशन। यानी कि कोई आदमी पहले बुरा था या अच्छा था, ठीक है, वो क्या हो रहा है, पूरा बुरी तरह बहुत बहुत ज़्यादा चेंज हो जा रहा है, तो उसके लिए यूज़ करते हैं सी चेंज। यानी कि समुंदर अगर बदल गया, मान लीजिए बे ऑफ बंगाल से हम लोग किस में जा रहे हैं, अरबियन सी, ठीक है, तो बहुत बड़ा जगह है, तो समुंदर जैसा अगर कोई चेंज हो रहा है, इसका मतलब क्या होगा, कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन हो जाएगा। नेक्स्ट है terrorist kill thousand of innocent people in cold blood. तो इस अंडरलाइन ईडम का मतलब क्या है, इन कोल्ड ब्लड का मतलब क्या है, ठीक है, तो इसका मतलब होता है क्रुएल्टी, यानी कि बहुत बेरहम जो होता है उसके लिए यूज़ करते हैं in cold blooded, cruelty without any emotion. ठीक है, तो सेंटेंस पढ़ के भी आसान हो जाता है कि क्या कहना चाह रहे हैं। Terrorist kill thousand of innocent people in cold blood. ठीक है, तो टेररिस्ट जो कि इंसिडेंट एक्सीडेंटली तो होगा नहीं, बाय फ्रीजिंग टू डेथ ये भी नहीं होगा, इन माउंटेनियस एरियाज ये भी नहीं होगा, तो क्या हो जाएगा, बेरहम से, ठीक है, बेरहमी से मार दिया है। नेक्स्ट है हमारा to make both end meets. इस इडियम का मतलब क्या है? तो इसमें इडियम का मतलब क्या है कि दोनों एंड को मिलाना, यानी कि क्या करना, to just have enough money to live, यानी कि बड़ी मुश्किल से किसी तरह से ज़िंदगी का कटाव होना, इतने पैसे हैं आपके पास कि किसी तरह से बस कट रहा है, ठीक है, आपके पास उससे ज़्यादा पैसे नहीं है। जैसे ये दोनों रस्सी को मिलाने का कोशिश कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या है, ज़बरदस्ती मिलाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, यानी कि आपके पास पैसे उतने ही हैं जितने आ, किसी तरह से बस कट रहा है, उतने ही पैसे हैं। तो इसका मतलब ये होता है कि दोनों रस्सी जल्दी मिल नहीं रहा है लेकिन लास्ट में मिल जा रहा है, ठीक है, तो उसके लिए यूज़ करते हैं to make both ends meet, to have just enough money to live. Next है हमारा to drags one feet, one's feet, sorry, to drag one's feet का मतलब क्या होता है? इसका मतलब है to, to pull someone's leg, ठीक है, किसी को, किसी के पैर को खींचने को क्या बोलते हैं, to drag one's feet. Next, getting butterflies in one one's stomach, माने पेट में अगर बटरफ्लाई होगा तो क्या होगा, ठीक है, इस इडियम का मतलब क्या होता है, टू बी एंक्सियस और नर्वस के लिए यूज़ करते हैं गेटिंग बटरफ्लाइज इन स्टमक। मान लीजिए कि आपको पता चले कि आपके पेट में, याद रखने का तरीका बता रहा हूँ कि आपको, आपको पता चलेगा कि आपके पेट में बटरफ्लाई है तो आप क्या होगा, आपको नर्वसनेस होगा, एंक्सियस होगा, नर्वसनेस होगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा living in in a fool's paradise, तो ये अभी किए, सबसे पहला वाला क्वेश्चन यही था, ठीक है। उसके बाद फिर से 19 अप्रैल में सेम क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, to believe wrongly that your situation is good, यानी कि ऐसा समझना कि आपका सिचुएशन गुड है लेकिन एक्चुअल में आपका सिचुएशन गुड नहीं होता है, ठीक है। एक ग्रे एरिया, ग्रे एरिया का मतलब क्या होता है, तो ग्रे एरिया का मतलब होता है अनक्लियर सिचुएशन, माने पता ही नहीं है क्या करना है नहीं करना है, कोई सिचुए प्रॉपर कुछ, कुछ है ही नहीं, ठीक है, अनक्लियर सिचुएशन है, समझ में नहीं आ रहा सिचुएशन, तो उसके लिए यूज़ करते हैं ग्रे एरिया, ठीक है। To be in the dark, to be in the dark का मतलब क्या होता है, माने कोई आदमी है जिसके लिए यूज़ करते हैं to be in the dark, मतलब क्या होगा इसका आंसर, तो इसका आंसर हो जाएगा to know, to not know something others are aware of, माने आप अगर डार्क में हैं तो बाकी लोग जो चीज़ जानते हैं आप नहीं जान पाएंगे, इसका मतलब ये होता है, ठीक है। बाकी लोग जो जान रहे हैं, आप, आप अगर डार्क में हैं, आप अगर अंधेरे में हैं तो आपको नहीं पता होगा। जैसे हम लोग नॉर्मल भाषा में यूज़ भी करते हैं कि तुमको तो वो अंधेरे में रखा है, ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, बाकी लोग जो चीज़ जान रहे हैं वो तुम नहीं जान रहे हो, to be in the dark. उसके बाद, अ, 2021 में अप्रैल टू अगस्त कोरोना की वजह से एग्ज़ाम जो है पोस्टपोन्ड हुआ था। उसके बाद फिर से कहाँ से, अगस्त से स्टार्ट हुआ था, ठीक है। तो फोर्थ अगस्त को पहला शिफ्ट हुआ था फिर से। ऑन टिंटर हुक्स, ऑन टिंटर हुक्स का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है वेरी टेंस, ठीक है, उसके लिए यूज़ करते हैं ऑन टिंटर हुक्स। नेक्स्ट है हमारा अंडर रैप। अंडर रैप्स का मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है सीक्रेटली। जैसे रैप की बात बोलते हैं हम लोग, कोई भी चीज़ लपेट करके जो लेते हैं, ठीक है, अगर लैप, अ, किसी रैप के अंदर कोई चीज़ है तो वो तो, अ, दिखता नहीं है, तो वो क्या है, सीक्रेट, सीक्रेटली है, सीक्रेट है, ठीक है। तो देखिए जैसे ये, ये देख रहे हैं, ठीक है, इसके अंदर कुछ है तो वो क्योंकि रैप किया हुआ है इसलिए दिखता नहीं है, इसका मतलब क्या है, सीक्रेट है। तो अंडर रैप का मतलब क्या होगा, सीक्रेट हो जाएगा। His jokes fell flat, fell flat on the audience, इसका मतलब क्या होता है, ये जो अंडरलाइन इडियम है इसका म-, अ, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब होता है कोई भी प्रभाव नहीं पड़ना, कोई भी असर नहीं पड़ना, ठीक है। तो उसका जोक्स, जोक्स जो था वो फ-, अ, फेल फ्लैट का मतलब कोई भी असर नहीं कर पाया ऑडियंस को, ठीक है। तो fail to have an effect, जैसे मान लीजिए कोई आप कहीं पे रेस ट्रैक में दौड़ रहे हैं, तो आप अगर कोई आदमी अगर सो जाता है, पूरा प्रॉपर वे में सो जाता है, तो आपको, आप उसके ऊपर से भी चढ़ के जा सकते हैं, कोई कुछ असर नहीं होगा आप पे, ठीक है। इसके लिए यूज़ करते हैं fell flat. Next, to go red in the face. To go red in the face का मतलब क्या होगा, तो इसका मतलब हो जाता है फील एम्बेरेस्ड, ठीक है। आप अगर, अ, रे, आपका चेहरा अगर लाल हो जा रहा है, इसका मतलब क्या है, टू फील एम्बेरेस्ड, ठीक है, आपको शर्मिंदगी हो रही है। नेक्स्ट है हमारा go to the dogs. Go to the dogs का मतलब क्या होता है, डिटोरिएट शॉकिंगली, यानी कि कोई चीज़ धीरे धीरे क्या हो रहा है, खत्म हो रहा है, अचानक से खत्म हो जा रहा है, उसके लिए यूज़ करते हैं go to the dogs. Deteriorate का मतलब होता है आहिस्ते आहिस्ते खत्म होने को बोलते हैं, और शॉकिंगली को तो समझ ही रहे हैं, ठीक है, अचानक से। Pull something off, pull something off का मतलब क्या होता है, ठीक है, कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ड्रैग समथिंग फोर्सली। तो किसी चीज़ को खींचने को, कुछ खींचने को क्या बोलते हैं? पुल समथिंग ऑफ, या फिर लाइफ सक्सेस हो जाने को बोलते हैं पुल समथिंग ऑफ। तो इसके दो मीनिंग है, डिपेंड करता है कि ऑप्शन में क्या दिया हुआ है उसके, ठीक है। तो यहाँ पुल समथिंग ऑफ का मतलब क्या होगा? ड्रैग समथिंग फोर्सफुली, यानी कि किसी चीज़ को फोर्सफुली खींचना, ठीक है, फोर्सिबली खींचना। और अगर यहीं पे ऑप्शंस में दिया हुआ रहता टू सक्सीड इन समथिंग, यानी कि किसी चीज़ में कामयाब हो जाने के लिए भी पुल समथिंग ऑफ यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसके दो मीनिंग है। नेक्स्ट, थिक एज थीव्स, क्या हो जाएगा इसका आंसर? थिक एज थीव्स। तो थीव माने तो चोर होते हैं, चोर चो, चोरी जो करते हैं, चोर होते हैं। तो इसका ये, तो इसका आंसर जो होगा वो हो जाएगा हैविंग ए क्लोज फ्रेंडशिप, ठीक है। आप चोर देख करके यहाँ पे कंफ्यूज हो सकते हैं, लेकिन इसका क्या आंसर होता है? हैविंग ए क्लोज फ्रेंडशिप, ठीक है, thick as a thieves. Next, to have eggs on one's face, to have eggs eggs on one face, one's face का मतलब क्या हो जाएगा इसका? आप अगर आप, आपके चेहरे पे ही अंडा हो जाए, अंडा अंडा रहे, इसका मतलब क्या होता है? To to be embarrassed because of one action, ठीक है, अपने ही एक्शन की वजह से शर्मिंदा होने को क्या बोलते हैं? To have eggs on one's face, ठीक है, अपने ही करतूतों की वजह से शर्मिंदगी होना को क्या बोलते हैं? To have eggs eggs on one face, ठीक है। जैसे इसका देख रहे हैं, ये अपने ही चेहरे पे अंडा मार रहा है, क्यों? क्योंकि इसको शर्मिंदगी हो रही है, ठीक है। बटर फिंगर्स का मतलब क्या होता है? ठीक है, बटर का मतलब तो वो बटर होता है और फिंगर्स उंगली, अगर तो इसका मीनिंग क्या होगा बटर फिंगर्स का? ठीक है, टू बी क्लमसी, यानी कि कोई भी चीज़ ढंग से नहीं कर पाने को बोलते हैं बटर फिंगर। यानी कि आप सोचिए कि आपके हाथ में क्या लग जाए, अगर बटर लग जाए तो आप क्या हो जाएगा, आपका हाथ हर चीज़ से स्लिप करेगा, जिसकी वजह से आप ठीक ढंग से कोई भी काम नहीं कर पाएंगे। तो क्या होगा? टू बी क्लमसी, ठीक है। क्लमसी का मतलब क्या होता है? कोई चीज़ ढंग से नहीं कर पाना, ठीक है। लार्ज हार्टेड, लार्ज हार्टेड का मतलब क्या होगा? जेनरस, ओवरवेट, अनहेल्दी, करप्ट। तो लार्ज हार्ट का मतलब जैसे बोलते हैं बड़ा दिल, बड़ा दिल का मतलब क्या होता है? जेनरस होता है, काइंड होता है, ठीक है। तो लार्ज हार्ट का मतलब जेनरस हो जाएगा। To poke one's nose into, इस इडियम का मतलब क्या है? तो इस इडियम का मतलब क्या है? To take interest in others affair, यानी कि जैसे देख देख सकते हैं अपना नाक, जैसे बोलते हैं हम लोग लोकल लैंग्वेज में बोलते भी हैं कि अपना नाक किसी और के मैटर में मत घुसाओ, ठीक है। तो इसके बोलते हैं to poke one's nose into, यानी कि किसी दूसरे के मामले में इंटरफेयर करना, ठीक है, इसके लिए यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है हमारा the friends quarrelled some time ago but now they are trying to make up with each other. तो ये जो इडियम है टू मेकअप, इसका मतलब क्या होता है?
ठीक है, तो ये पहला पूरा सेंटेंस पढ़ करके देख लेते हैं कि कुछ दो दोस्त ने कुछ, कुछ समय पहले क्या हुआ था, झगड़ा किया था, लेकिन अभी वो दोनों क्या कर रहे हैं, मेकअप कर रहे हैं एक दूसरे के साथ। मेकअप करने का मतलब क्या होता है, टू सेटल दियर डिफरेंसेस। जो, जो उल्टा पुल्टा बोला गया था अब उसको क्या कर रहे हैं, सेटल कर रहे हैं, ठीक है। मेकअप का मतलब ब्रेकअप का उल्टा होता है, ठीक है। ब्रेकअप मतलब तो बिछड़ जाना होता है और उसका उल्टा क्या हो जाएगा, मेकअप हो जाएगा, ठीक है। Next, he is very impulsive and does things without rhyme और रीजन। इसका मतलब क्या होता है, he is very impulsive and does things without rhyme and reason. तो rhyme, without rhyme and reason का मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है विदाउट ए रीजनेबल एक्सप्लेनेशन, एक्सप्लेनेशन, यानी कि कोई भी चीज़ करने का माने कोई, कोई रीजन नहीं है, बिना रीज़न के ही किए जा रहा है, विदाउट ए रीजनेबल एक्सप्लेनेशन, ठीक है। उसके लिए यूज़ करते हैं विदाउट राइम और रीज़न। सॉरी, आगे बढ़ते हैं हम लोग। To add insult to injury, तो ये तो जानते ही होंगे क्या होता है to add insult to injury. अगर इंजरी है उसमें अगर ऐड कर देते हैं इंसल्ट तो समझ रहे हैं, तो किसी चीज़ को ख़राब से बदतर से बदतर करना, यानी कि किसी चीज़ को ख़राब से और ख़राब करना, ठीक है। इंजरी था आपका, इंजरी से फिर क्या होगा, इंसल्ट भी हो गया, तो वो क्या हो जाएगा, ख़राब से और ख़राब हो जाएगा, ठीक है। Hard nut to crack, hard nut to crack का मतलब ये होता है, क्या होता है इसका मतलब होता है ए डिफ़िकल्ट पर्सन और प्रॉब्लम, यानी कि कोई बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट प्रॉब्लम है या पर्सन है जिसको, तो हार्ड नट टू क्रैक का मतलब किसी नट को, ठीक है, आप तोड़ नहीं पा रहे, इसका मतलब वो क्या है, बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट है, ठीक है। डिफ़िकल्ट पर्सन या प्रॉब्लम का होने, होने को क्या बोलते हैं, hard nut to crack. Next है हमारा know inside out. Know inside out का मतलब क्या होता है, ठीक है, तो इसका मतलब होता है टू नो समथिंग थ्रूली, यानी कि उस चीज़ के बारे में अच्छे से जानकारी रखना या अच्छी जानकारी रखना, उसके लिए बोलते हैं नो इनसाइड आउट, यानी कि उसका हर चीज़ के बारे में अच्छे से पता होना, ठीक है, उसके लिए यूज़ करते हैं नो इनसाइड आउट। तो ऐसे भी कर सकते हैं कि किसी चीज़ का अंदर बाहर पना, पता होना मतलब आप उसके बारे में अच्छे से जानते हैं। To play with the fire, इसका मतलब क्या होगा, जैसे हम लोग बोलते भी हैं आग के साथ मत खेलो, ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, to fight, to act in dangerous and risky way, यानी कि कोई खतरा मोड़ लेने को क्या बोलते हैं, to play with the fire. Next, organic food seems to have in vogue these days. Vogue का मतलब क्या होता है, इन वोग का मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है इन फैशन, यानी कि organic food seems to be in fashion these days, यानी कि ऑर्गेनिक फूड जो है वो फैशन बनते जा रहा है, ठीक है।
वोग का मतलब होता है प्रचलन या फैशन, ठीक है। Cook the book, cook the book का मतलब क्या होता है? आपने बुक को ही पका दिया, इसका मतलब क्या हो सकता है, ठीक है। तो इसका मतलब होता है, बुक का मतलब यहाँ पे है कि कोई रिकॉर्ड का बुक है, आपने उसी को ही जला दिया या ख़त्म कर दिया या उस चीज़ को गलत साबित कर दिया, ठीक है, उसको जला दिया, ख़त्म कर दिया, ठीक है। तो कुक द फूड का मतलब क्या हो जाएगा कि आप बुक्स है उसको क्या कर रहे हैं, कोई नोट्स वगैरह है या कुछ कोई डेटा वगैरह है, आप उसको ही क्या कर रहे हैं, कुक कर दे रहे हैं, बन, आ, पका दे रहे हैं, यानी कि उसमें कुछ डेटा में एरर डाल दे रहे हैं, ठीक है। तो उसके लिए यूज़ करते हैं कुक द फूड का मतलब to falsify financial records. Next है हमारा to cut corner. To cut corner का मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है do things in order to save money and efforts, ठीक है। कोई का ऐसा काम करना जिससे आपका क्या हो, टाइम और मनी भी बचे, ठीक है, उसके लिए यूज़ करते हैं टू कट कॉर्नर। अब वो वेल अरेंज है या नहीं है वो तो बात की बात है, लेकिन अगर आप टाइम को सेव करने के लिए और एफर्ट कम लगाने के लिए कोई चीज़ करते हैं तो उसके लिए यूज़ करते हैं टू कट कॉर्नर्स। नेक्स्ट है हमारा to fire in a someone's belly. To इसका मतलब क्या होगा, आप अगर किसी के पेट में आग लगी हो तो इसका मतलब क्या होगा, ठीक है, to fire in a someone's belly, इसका मतलब होता है one who is energetic and enthusiastic about something, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक हो, इंथुसियास्टिक हो किसी चीज़ को लेकर के, उसके लिए यूज़ करते हैं फायर इन समवन्स बेली। वो बोलते हैं अंदर से, अंदर में आग लगना चाहिए, तो अंदर में कहाँ पे, पेट में, ठीक है, बेली पे, ठीक है, याद रखने का तरीका। नेक्स्ट है हमारा पोक वंस नोज। ये क्वेश्चन पहले भी आया था अभी थोड़ी देर पहले। इसका मतलब क्या होता है, दूसरे के मामले में इंटरफेयर करना, और मिडिल का मतलब भी वही होता है, इंटरफेरेंस होता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा निडल इन हे स्टैक। सुई का किसमें होना, हे स्टैक में होना का मतलब क्या है, इसका मतलब हो जाएगा समथिंग इम्पॉसिबल टू फाइंड। अब सुनिए, हे, हे स्टेक का मतलब क्या होता है, जो भूसी का ढेर होता है, ठीक है, भूसा वूसा का ढेर होता है, उसमें अगर नीडल खो जाए तो क्या वो मिल सकता है, तो इसके लिए बोला गया है needle in the hay stack. तो कोई चीज़ ऐसा है जो कि इम्पॉसिबल है फाइंड करना, ठीक है, अगर इसमें सुई गिर गया तो आपको पता नहीं चलेगा, ठीक है, आपको मुश्किल, इम्पॉसिबल है फाइंड आउट करना, फाइंड करना, ठीक है, इसके लिए बोलते हैं needle in a hay stack. Next है हमारा ए ब्लेसिंग इन डिस्गाइज, ये भी शायद किए पहले। ब्लेसिंग इज डिस्गाइज का मतलब होता है, अच्छा ये नहीं किए, ये तो आ, पहले आया है, ठीक है। ब्लेसिंग इज डिस्गाइज का मतलब पहले कोई चीज़ लगना कि ये सही नहीं है, लेकिन बाद में वही चीज़ सही हो जाना, ठीक है। कोई स्टेप ले लिए हैं, हम लोग को लग रहा है कि ये स्टेप तो गलत था, लेकिन बाद में चल के पता चलता है नहीं ये स्टेप सही था, ठीक है। तो इसके लिए यूज़ करते हैं a blessing is disguise, blessings in disguise, ठीक है, यानी कि कोई डिसगाइज हो गया है, डिसगाइड हो गया है, लेकिन बाद में क्या हो रहा है पता चल रहा है वो, वो तो ब्लेसिंग्स था, ठीक है, इसके लिए यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है हमारा रैंक एंड फाइल।
Rank and rank and file का मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है ऑर्डिनरी वर्कर्स इन कंपनी, इसके लिए यूज़ करते हैं रैंक एंड फाइल। नेक्स्ट है हमारा my brother has decided to settle in London for good. ये जो फॉर गुड है इसका मतलब क्या है, इस इडियम का मतलब क्या है, ठीक है। For a promotion, for ever, briefly, for a better income, ठीक है। तो ज़्यादा जिसको नहीं पता है वो तो बेटर इनकम मार के आ जाएंगे कि सेटल हो गए लंदन में, किस लिए, बेटर इनकम के लिए। तो ऐसा नहीं है, फॉर गुड का मतलब होता है फॉर एवर, ठीक है, ज़िंदगी भर के लिए। My brother has decided to settle in London for forever, ठीक है, London for good forever. Next हमारा बर्न द मिडनाइट ऑयल, माने रात वाली जो तेल है उसको जलाना। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है work late into the night, यानी कि आप अगर रात में तेल जला रहे हैं इसका मतलब रात में कोई काम कर रहे हैं, ठीक है। तो आप लेट रात तक काम कीजिएगा तभी तेल जलेगा लालटेन का। तो इसका मतलब क्या होता है, burn the midnight oil, oil का मतलब आप देर रात तक काम कर रहे हैं। नेक्स्ट है हमारा to come to to come round. To come round का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है टू बी कॉन्शियस अगेन, ठीक है। आप अगर कोई हॉस्पिटल में था, कोई, अ, बेहोश हो गया था, उसके बाद क्या, क्या हुआ कि उसको फिर से वो अपने होश में आ गया, उसके लिए यूज़ करते हैं टू कम राउंड। इसका मतलब टू बी कॉन्शियस अगेन, ठीक है। A lean patch, lean patch का मतलब क्या होता है? लीन मतलब तो दुबला पतला होता है, पैच मतलब वो, अ, दाग धब्बा बोल सकते हैं। तो पतला जो दाग धब्बा होता है उसके लिए क्या यूज़ करते हैं? ए लीन पैच का मतलब a period of poor performance. जैसे विराट कोहली का कुछ दिन पहले चल रहा था कि वो बहुत, अ, अच्छा, अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे पा रहा था, बट अभी तो दे रहा है, लेकिन उस टाइम क्या था, वो पीरियड, वो पीरियड था किस चीज़ का, पुअर परफॉर्मेंस का, तो उसके लिए क्या यूज़ करते हैं, ए लीन पैच। नेक्स्ट है हमारा break the ice. Break the ice का मतलब क्या है? ब्रेक द आइस का मतलब किसी चीज़ को शुरुआत करना, ठीक है, मेक ए बिगिनिंग और स्टार्ट समथिंग। नेक्स्ट है हमारा off and on. Off and on का मतलब क्या होता है? तो ऑफ ऑन, ऑफ ऑन करके सोचिए क्या हो सकता है, तो ये हो जाएगा समटाइम्स बट नॉट रेगुलरली, ठीक है। ऑफ एंड करना, ज-, जैसे किसी चीज़ को ऑफ कर रहे हैं ऑन कर रहे हैं, ऑफ कर रहे हैं ऑन कर रहे हैं, ठीक है। तो कभी-कभी कर रहे हैं कभी नहीं कर रहे हैं कोई काम को, <clears throat> यानी कि कभी-कभी ऑफ हो जा रहे हैं और कभी-कभी ऑन हो जा रहे हैं। किसी काम को कर रहे हैं तो ऑन है, किसी काम को नहीं कर रहे तो ऑफ है, तो ऑफ ऑन होते जा रहे हैं, तो इसका मतलब कभी-कभी कर रहे हैं कभी-कभी नहीं कर रहे हैं, sometimes but not regularly. Hang on every word, hang on every word का मतलब हैंग, जैसे मोबाइल हैंग करता है, ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, हैंग ऑन एवरी वर्ड का मतलब हैंग का मतलब ठहर जाना, रुक जाना, ठीक है। अगर हर एक वर्ड में रुक जा रहा है तो क्या होगा, ठीक है, इसका मतलब यह ये होता है कि हर एक वर्ड को आप बहुत ज़्यादा केयरफुली सुन रहे हैं, लिसन वेरी केयरफुली। इसका मतलब ये नहीं होता कि stop after hearing one word, ठीक है, इसका मतलब होता है कि आप बहुत ज़्यादा ध्यान से सुन रहे हैं, हैंग ऑन एवरी वर्ड, हर एक वर्ड को समझने की कोशिश कर रहे हैं, रुक रुक के समझ रहे हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा केयरफुली सुन रहे हैं, ठीक है। At stone's throw, at a stone throw, इसका मतलब होता है बहुत, देखिए आप अगर स्टोन थ्रो करते हैं तो बहुत ज़्यादा दूर तक तो नहीं जाएगा, बगल में ही जाएगा जहाँ तक भी जाए, ठीक है, hundred metre, fifty metre, sixty metre इस तरह का फेंक सकते हैं आप स्टोन को, ठीक है। तो ये क्या होता है, बहुत क्लोज डिस्टेंस होता है, तो इसके लिए यूज़ करते हैं, वेरी शॉर्ट डिस्टेंस के लिए यूज़ करते हैं एट ए स्टोन्स थ्रो, ठीक है। Next, to fish in a troubled water, मछली का ट्रबल वाटर में होना मतलब, इसका मतलब होता है to take advantage of a difficult situation, यानी कि किसी के डिफिकल्ट सिचुएशन का एडवांटेज लेने को बोलते हैं to fish in a troubled water, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा a red letter day. Red letter day का मतलब क्या होता है, तो इसका हो जाएगा मेमोरेबल डे। जैसे हम लोग कोई भी इंपॉर्टेंट डे होता है तो कैलेंडर में हम लोग क्या करते हैं, रेड से मार्क कर देते हैं, ठीक है। कोई भी इंपॉर्टेंट डे होता है तो कैलेंडर में रेड से मार्क कर देते हैं, इसी के लिए यूज़ करते हैं हम लोग रेड लेटर डे, माने मेमोरेबल डे या फिर इंपॉर्टेंट डे, ठीक है। Next, a dime a dozen. Dime a dozen का मतलब क्या होता है, तो ये हो जाएगा, पहले तो डाइम का मतलब समझिए, जो एक डॉलर का दसवां भाग होता है उसके लिए यूज़ करते हैं डाइम, ठीक है। एक दर्जन में एक, एक डॉलर का दसवां भाग, तो कितना हो जाएगा, बहुत कम हो जाएगा, माने कॉमन हो जाएगा, और सो लिटिल ऑफ वैल्यू, ठीक है। एक डॉलर का जो दसवां भाग होता है उसका तो वैल्यू बहुत कम होता है, ठीक है, दर्जन के मुकाबले, दर्जन के मुकाबले, तो इसके लिए यूज़ करते हैं ए डाइम ए डजन, मतलब जिसका बहुत कम वैल्यू हो उसके लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा their marriage wasn't working but they kept up appearance. तो ये जो केप्ट अप अपीयरेंस है इसका मतलब क्या है, केप्ट अप अपीयरेंस का मतलब होता है maintain an expression of wellbeing. जैसे बहुत सारे लोग खुश नहीं होते लेकिन फोटो, जब फोटो खिंचवाने के लिए आते हैं तो वो बहुत ज़्यादा खुश दिखाते हैं कि हम बहुत ज़्यादा खुश हैं, ठीक है। या फिर लोगों को, लोगों को अपने रिलेशनशिप के बारे में दिखाते हैं कि हम दोनों बहुत खुश हैं, लेकिन एक्चुअल में खुश नहीं होते हैं। तो केप्ट अप अपीयरेंस का मतलब क्या होता है, एक एक्सप्रेशन को सिर्फ मेंटेन करना, ठीक है, लेकिन एक्चुअल में वो खुश नहीं है, ठीक है। Kept up appearance, maintain an expression of wellbeing, ठीक है। नेक्स्ट, फुल ऑफ बीन्स का मतलब क्या होता है, ठीक है, बीन्स मतलब चना बोल सकते हैं, बादाम बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, अगर चना बादाम वगैरह खाते हैं तो हम लोग क्या होते हैं, एनर्जेटिक फील करते हैं, ठीक है। तो इसके लिए हो जाएगा happy and energetic.
बीन्स मतलब बादाम वगैरह होता है, तो अगर बादाम वगैरह खाएँगे तो क्या होगा, फुल ऑफ बीन्स का मतलब हैप्पी एंड एनर्जेटिक। नेक्स्ट है हमारा मेथड टू वंस मैडनेस, इसका मतलब क्या है, seeming disorderly yet having a structure. Method of one's madness का मतलब होता है कि कोई चीज़ आपको मालूम है, ठीक है, आपको स्ट्रक्चर पता है लेकिन थोड़ा सा ऑर्डर आपका मेंटेन नहीं हो पा रहा है, डिसऑर्डरली है, ठीक है, स्ट्रक्चर पता है लेकिन डिसऑर्डरली हो रहा है, ठीक है, यानी कि कोई काम करने का आपके पास रीज़न तो है लेकिन आप प्रॉपर तरीके से नहीं कर पा रहे। Good reason for one's action, माने आपको पता है कि ये चीज़ करना है लेकिन प्रॉपर नहीं कर पा रहे, ठीक है, उसके लिए यूज़ करते हैं method to one's madness. Next है get out of hand. Get off out of hand का मतलब क्या होगा, ठीक है, उम्मीद करते हैं कर दी कर लिया होगा आपने। तो इसका मतलब होता है कि जैसे हिंदी भाषा में बोलते हैं कि वो लड़का तो हाथ से निकल गया, इसका मतलब क्या होता है, to become difficult to control, ठीक है, किसी को कंट्रोल नहीं कर पाने को बोलते हैं गेट आउट ऑफ हैंड। तो अपने भाषा में ही याद कीजिएगा कि वो हाथ से तो निकल गया, इसका मतलब अब उसको कंट्रोल कर पाना मुश्किल है। टू क्रॉस वंस माइंड, इसका मतलब क्या होता है, टू क्रॉस वंस माइंड का मतलब, तो इसका मतलब होता है कोई चीज़ याद आना या कोई चीज़ ध्यान में आना या किसी चीज़ का सोचने के बारे में बोलते हैं टू क्रॉस वंस माइंड, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, नेक्स्ट है और लास्ट भी है शायद ये, not one's cup of tea. इसका मतलब क्या होता है, ये हम, <clears throat> not one's cup of tea है, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है not according to one's interest, यानी कि जो अपने मतलब का नहीं है, अपने इंटरेस्ट का नहीं है, उसके लिए यूज़ करते हैं not one's cup of tea, ठीक है। तो ये हम लोगों ने 72 इडियम्स कंप्लीट कर लिया है, ठीक है, जो कि SSC CHSL 2021 में आए हुए थे, ठीक है। होप सो वीडियो अच्छा लगा है, अगर अच्छा लगा है तो please hit the like button, channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये जो वीडियो आपको सजेशंस में आ रहे हैं इन वीडियो को भी आप चेकआउट कर सकते हैं। Thank you so much for watching.